हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप? आशा करता हूं आप सब बहुत अच्छे होंगे। मैं सुरेश, SURESH ACADEMY में आपका स्वागत करता हूं। सो दोस्तों, आज हम पढ़ेंगे ICAR technician assistant T1 के जो 2 मार्च 2022 को जो फर्स्ट शिफ्ट में एग्जाम हुआ था उसके social science के पूरे 25 क्वेश्चन, social science के पूरे 25 क्वेश्चन विद एक्सप्लेनेशन, जिससे कि इससे रिलेटेड अगर कोई क्वेश्चन आपके आने वाले एग्जाम जो 7 और 8 जुलाई को होने वाला है उसमें आता है तो आप बहुत आसानी से कर पाएँ। तो शुरू करते हैं आज का पहला क्वेश्चन। तो पहला क्वेश्चन, रूसी क्रांति के संबंध में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? जो कथन सही है उसके बारे में पूछा गया है। तो फरवरी क्रांति के दौरान कष्टप्रद परिस्थितियों के कारण प्रधानमंत्री केरेंस्की ने पेत्रोग्राद छोड़ दिया था। नहीं जी, ऐसा बिल्कुल भी नहीं था। उस समय के जो प्रधानमंत्री थे रूस के, जो केरेंस्की थे, उन्होंने पेत्रोग्राद नहीं छोड़ा था। फिर दूसरा ऑप्शन देख लेते हैं। अक्टूबर 1917 में जार निकोलस द्वितीय ने सिंहासन छोड़ दिया था। नहीं जी, इन्होंने सिंहासन भी नहीं छोड़ा था। तीसरा ऑप्शन है 27 फरवरी को Petrograd Soviet of workers and soldiers deputies का गठन हुआ था। हाँ जी, ये गठन हुआ था 27 फरवरी को, रूसी क्रांति के समय पे 27 फरवरी को Petrograd Soviet of workers and soldiers deputies का गठन हुआ था। ये बात बिल्कुल ही सही है, बिल्कुल सही है। और चौथा क्या दिया है, रूस की अक्टूबर की क्रांति फरवरी क्रांति से भी ज़्यादा खूनी थी। नहीं जी, ऐसा नहीं था। जो रूस की क्रांति थी भाई सबसे ज़्यादा खूनी क्रांति थी। ये जो फरवरी क्रांति थी ये ऐसी नहीं थी। तो इसका जो आंसर होगा 3 number option will be the right answer. आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 2। क्वेश्चन नंबर 2 कौन सा नंबर? क्वेश्चन नंबर 2 देखते हैं। निम्नलिखित में से कौन कर्नाटक की एक क्षेत्रीय पार्टी है? तो देख लेते हैं। बाई एस कांग्रेस पार्टी। तो बाई एस कांग्रेस पार्टी जो मैं आपको बता दूं, ये तो, अ, कर्नाटक की तो नहीं है, ये जो है वो आंध्र प्रदेश की है। कहाँ की है? आंध्र प्रदेश की है और तेलंगाना की है। आंध्र प्रदेश और तेलंगाना में ये पार्टी है। कहाँ है? आंध्र प्रदेश और तेलंगाना में। तो बाई एस पार्टी तो हो गई आंध्र प्रदेश प्लस तेलंगाना, ठीक है। फिर Indian Union League, Indian Union League कहाँ की कंपनी है, कहाँ की पार्टी है? ये जो पार्टी है ये केरल की पार्टी है। कहाँ की है? केरल की पार्टी है। इंडी-, इंडियन यूनियन मुस्लिम लीग जो पार्टी है वो केरल की पार्टी है। और उसके बाद अखिल भारतीय अन्ना द्रविड़ मुन्नेत्र कड़गम, जो मैंने आपको पिछले प्रीवियस एग्जाम, अ, कराया था, प्रीवियस पेपर, उसमें भी इस टाइप का क्वेश्चन था, तो उसमें भी मैंने बताया था ये जो पार्टी है ये तमिलनाडु की है। ये कहाँ की है? तमिलनाडु की है। और कर्नाटक की हमसे पूछा है तो कर्नाटक की जनता दल सेकुलर, जनता दल सेकुलर जो है पार्टी, ये कर्नाटक की क्षेत्रीय पार्टी है, ठीक है। तो यही हमारा आंसर हो जाएगा, क्योंकि हमसे यही पूछा कर्नाटक की एक क्षेत्रीय पार्टी कौन सी है, तो यही हो जाएगा, ठीक है। Four will be the right answer. आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर तीन। क्वेश्चन नंबर तीन, दिए गए कथनों में से कौन सा कथन सही है, ये हमसे पूछा है। तो देख लेते हैं, भारत के संविधान की सातवीं अनुसूची केंद्र और राज्यों के बीच विधायी विषयों से संबंधित है। जी बिल्कुल, ये तो जो सातवीं अनुसूची है उसमें केंद्र और राज्यों के बीच जो विधायी विषयों, विषय हैं उसी में है। कौन सी? सातवीं अनुसूची में ही है। केंद्र और राज्यों के बीच जो विधायी विषय हैं वो इसी के अंतर्गत आते हैं सातवीं अनुसूची में, ठीक है। फिर दूसरा क्या कह रहा है, वर्तमान में संघ सूची में 101 विषय हैं और राज्य सूची में बावन विषय हैं। जी नहीं, ऐसा तो ये बिल्कुल गलत कह रहा है। जैसा कि मैंने आपको पिछली भी वीडियो में बताया था, जो प्रीवियस ईयर क्वेश्चन मैंने कराए थे उसमें भी मैंने आपको बताया था, ये सारा संघ सूची और राज्य सूची और समवर्ती सूची, ये मैंने सब कुछ बताई, कौन कौन से आर्टिकल में आती हैं, क्या होता है, कितने सब्जेक्ट होते हैं, ये सब मैंने बताया। लेकिन फिर भी मैं बता रहा हूँ, जो संघ सूची होती है उसमें 101 नहीं, उसमें 100 सब्जेक्ट होते हैं, 100 विषय होते हैं। कितने विषय होते हैं? 100 विषय होते हैं। और जो राज्य सूची होती है उसमें बावन नहीं होते हैं, उसमें बावन विषय नहीं होते हैं। कितने विषय होते हैं उसमें? इकसठ। एक्चुअली पहले छियासठ थे, लेकिन अब इकसठ ही हैं। तो इसमें इकसठ या छियासठ जो भी है वो लगा सकते हैं, लेकिन बावन विषय नहीं थे। बावन विषय जो थे वो समवर्ती सूची में थे। किसमें? समवर्ती सूची में बावन विषय हैं। समवर्ती सूची में कितने विषय हैं? बावन। तो हमसे इसमें पूछा है जो सही ऑप्शन है, तो सही ऑप्शन तो हमारा पहला ही है, सातवीं अनुसूची केंद्र और राज्यों के बीच विधायी विषयों से संबंधित है। तो four will be the right answer. चार नंबर में केवल बंद दिया है, तो यही हमारा राइट आंसर हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर चार। राज्य और उनके गठन वर्ष के निम्नलिखित युग्मों में से कौन सा सही है? हमसे क्या पूछा है, इनमें से कौन सा सही है? तो देख लेते हैं, जो नागालैंड है, नागालैंड की जो स्थापना हुई थी ये एक दिसंबर, एक दिसंबर उन्नीस सौ तिरसठ को हुई थी। कब हुई थी? एक दिसंबर उन्नीस सौ तिरसठ को हुई थी। और इसमें क्या दिया है भाई? उन्नीस सौ बहत्तर, तो पहला तो बिल्कुल गलत हो गया। उत्तराखंड की 2000 में हुई थी। हाँ जी, उत्तराखंड की तो 2000 में ही हुई थी। आपको याद होगा उत्तराखंड के साथ में झारखंड और छत्तीसगढ़, मतलब इन तीनों की हुई थी। उत्तराखंड, झारखंड और छत्तीसगढ़ की स्थापना गठन कब हुआ था? 2000 में हुआ था। और अरुणाचल प्रदेश का उन्नीस सौ सतासी में हुआ था। तो ये सही है। तो दो, दो नंबर और तीन नंबर सही है। तो जिस ऑप्शन में दो और तीन होंगे वही हमारा राइट आंसर होगा। तो तीन नंबर वाले में हमें दिया दो और तीन दोनों, तो यही हमारा राइट आंसर हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर पाँच।
मिलान कीजिए नेता संबंधित क्षेत्र। कुछ नेताओं के नाम दिए गए हैं और उनके संबंधित क्षेत्र भी दिए गए हैं। तो बिरसा मुंडा किस क्षेत्र से हैं, सिद्धू और कानू किस क्षेत्र से हैं, अल्लूरी सीताराम राजू किस क्षेत्र से हैं। तो मैं आपको बता दूं, जो हमारे बिरसा मुंडा जी थे ये छोटा नागपुर के थे। ये कहाँ के थे? छोटा नागपुर के रहने वाले थे, छोटा नागपुर शहर से संबंधित थे, ठीक है। और सिद्धू कानू जी जो थे वो हमारे संथाल परगना से संबंधित थे। सिद्धू और कानू जी संथाल परगना से थे, क्षेत्र से संबंधित थे। और अल्लूरी सीताराम राजू जो थे वो आंध्र क्षेत्र से ही थे। तो इसमें एक का बी, एक का दूसरा है, दूसरे का पहला है और तीसरे का तीसरा जो जिस ऑप्शन में होगा वही हमारा सही आंसर होगा। तो चार नंबर में हमारा दिया है तो यही हमारा राइट आंसर हो जाएगा। तो four will be the right answer. आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर पाँच। कौन सा क्वेश्चन नंबर पाँच देखते हैं। क्वेश्चन नंबर पाँच तो ये था ही, क्वेश्चन नंबर पाँच तो ये था ही। अब क्वेश्चन नंबर छः देखते हैं, ठीक है। निम्नलिखित में से कौन सा भारत की एक अनुसूचित भाषा नहीं है? कौन सी एक, कौन भारत की एक अनुसूचित भाषा नहीं है? तो मैं आपको बता दूं, हमारे संविधान में बाईस भाषाएं हैं जिन्हें अनुसूचित भाषा भी कहा जाता है। उसमें ये जो मुंडारी भाषा है ये शामिल नहीं है। बाकी डोगरी, संथाली, बोडो, डोगरी, संथाली, बोडो और संस्कृत, तमिल, इस टाइप की का काफ़ी भाषाएं हैं, लगभग बाईस भाषाएं, ये सारी अनुसूचित भाषाएं ही कही जाती हैं। लेकिन जो मुंडारी जो है ये अनुसूचित भाषा नहीं है। तो यही हमसे पूछा है कि अनुसूचित भाषा कौन सी नहीं है, तो यही हमारा राइट आंसर हो जाएगा। Four will be the right answer. आगे बढ़ते हैं next question, question number seven, question number सात। निम्नलिखित में से कौन सा कथन गलत है? जो कथन गलत है वही हमसे पूछा है, तो देख लेते हैं। प्रायद्वीपीय भारत में कोई सुपरिभाषित शीत ऋतु नहीं होती है, ऐसा होता है क्या? जी हाँ, ऐसा होता है, ये सही बात है। सुपरिभाषित शीत ऋतु नहीं होती प्रायद्वीपीय भारत में, ऐसी शीत ऋतु नहीं होती है। जून, दूसरा देखते हैं, जून की शुरुआत में उत्तरी मैदानों पर निम्न दाब दक्षिणी गोलार्ध की व्यापारिक हवाओं के आने के कारण होते हैं, ये भी सही है। ये व्यापारिक जो हवाएं आती हैं दक्षिणी गोलार्ध की, उसी के आने के कारण होते हैं जून में उत्तरी मैदानों पर निम्न दाब। और तीसरा क्या कह रहा है, जब मानसून की अक्षीय रेखा उत्तरी मैदानी क्षेत्रों के ऊपर होती है तब उत्तरी मैदान क्षेत्रों में कम वर्षा होती है। ऐसा नहीं है भाई, कम वर्षा नहीं होती है।
अक्षीय रेखा उत्तरी मैदानों के क्षेत्र के क्षेत्रों के ऊपर होती है तो कम वर्षा नहीं होती है, खूब वर्षा होती है। फिर चौथा नंबर क्या है? पश्चिमी चक्रवाती विक्षोभ भारत के उत्तरी और उत्तर पश्चिमी भाग के मौसम को प्रभावित करते हैं। जी हाँ, ये प्रभावित करते हैं। पश्चिमी चक्रवात विक्षोभ जो होते हैं भारत के उत्तरी और पश्चिमी भाग दोनों भागों को मौसम को प्रभावित करते हैं, दोनों भागों के मौसम को प्रभावित करते हैं। तो हमसे क्या पूछा था, कौन सा गलत है? तो सी यही हमने गलत बताया था, यही है गलत, क्योंकि इसकी वजह से कम वर्षा नहीं होती है, तो यही हमारा राइट आंसर हो जाएगा। तो आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर आठ। ये एक क्वेश्चन थोड़ा इंग्लिश में है, कोई नहीं, फिर भी मैं आपको हिंदी में समझा दूंगा। तो क्या कह रहा है, which earthquake measuring scale is based on earth's rigidity and the amount and area of slip on the fall, slip on the fault. तो इसमें हमसे डायरेक्ट क्वेश्चन पूछा है ये कि जो भूकंप होता है, भूकंप को मेजर करने की जो स्केल होती है भूमि की कठोरता पर आधारित, उस स्केल के बारे में हमसे पूछा है। जैसा कि मैंने आपको मरकरी स्केल और सैफिर सिम्पसन स्केल, सैफिन, सैफिर सिम्पसन स्केल और मर्केली स्केल और रिक्टर मैग्नीट्यूड स्केल, इन तीनों के बारे में जो मैंने प्रीवियस ईयर वीडियोस कराई हैं Social Science की, इन तीनों के बारे में मैं डिटेल से बता चुका हूँ। ठीक है, तो फिलहाल तो ये तो इन तीनों में से कोई इनका आंसर नहीं है, इनका इसका जो आंसर है क्वेश्चन का वो होगा question number option number four, moment magnitude scale, जो इसका आंसर होगा, क्योंकि इसमें अर्थ रिजिडिटी पूछा है। अर्थ रिजिडिटी जो पृथ्वी की कठोरता है उसके बेस पर जो अर्थक्वेक बे मापा जाता है, मेजर किया जाता है, उस का नाम पूछा है, उस स्केल का नाम पूछा है, वो है मोमेंट मैग्नीट्यूड स्केल। और ये जो तीनों स्केल है, सैफिर सिम्पसन स्केल और Mercalli intensity scale, Richter magnitude scale, ये प्रीवियस ईयर की वीडियोस में मैं सोल्यूशन में मैंने करा दी हैं, तो आप उससे अच्छे से एक्सप्लेन मैंने किया है, तो आप इसका एक्सप्लेनेशन पिछली वीडियो में जाकर देख सकते हैं। तो इससे रिलेटेड कोई ना कोई क्वेश्चन तो आने वाला है आपको, सात या आठ जुलाई को जो एग्जाम होगा उसमें कोई ना कोई क्वेश्चन जरूर आएगा, तो इसलिए आप पीछे की वीडियो भी देखिएगा, अगर नहीं देखी है तो देख लिए तो अच्छी बात है। तो आगे बढ़ते हैं, इसका तो आंसर हो जाएगा चार नंबर, ऑप्शन नंबर चार। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। और दोस्तों अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आ रही है तो वीडियो को लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें और सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। अगर आपने स-, अगर आप चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, ठीक है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन, पर्यावरण और विकास पर संयुक्त राष्ट्र सम्मेलन यू एन सी ई डी जिसे कहते हैं, डैश में वर्ष में हुआ था। ये पूछा है कि कहाँ पर हुआ था और किस वर्ष में हुआ था। जैविक विविधता पर समझौता और डैश इसके प्रमुख परिणामों में से एक था। इसके जो परिणाम आए थे उनमें से जो एक परिणाम था वो पूछा है हमसे।
तो मैं आपको बता दूं, ये जो पर्यावरण और विकास पर संयुक्त राष्ट्र सम्मेलन जो हुआ था वो उन्नीस सौ बानवे में हुआ था। कब हुआ था? उन्नीस सौ बानवे में हुआ था। और उन्नीस सौ बानवे में ये कहाँ हुआ था ये भी मैं आपको बता दूं, ये रियो डी जेनेरियो में हुआ था। कहाँ हुआ था? उन्नीस सौ बानवे में रियो डी जेनेरियो में हुआ था। और जो इसके प्रमुख परिणामों में से एक परिणाम था वो था एजेंडा 21। क्या था? एजेंडा 21। तो ये जो जिस ऑप्शन में होगा वही हमारा आंसर होगा। तो रियो डी जेनेरियो उन्नीस सौ बानवे एजेंडा 21, यही फोर नंबर आंसर हमारा राइट होगा। तो four will be the right answer. आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर दस। ये भी एक क्वेश्चन, यही लास्ट जो क्वेश्चन है ये इंग्लिश में है, बाकी सारे हिंदी में है, तो मैं फिलहाल समझा दूंगा आपको। Which of the following statement are true for floods in India? तो इसके कहने का मतलब ये है, जो हमारे देश में, भारत में बाढ़ से रिलेटेड जो सही स्टेटमेंट है, जो सही कथन है, उसको हमें चूज करना है। बाढ़ से रिलेटेड जो सही क्वेश्चन, सही कथन है वो हमें बताना है। तो कथन तीन दिए हैं, तीन में से हम देखते हैं कौन सा सही है और कौन सा गलत है, देख लेते हैं। Tamil Nadu receives flood in winter months. क्या तमिलनाडु में सर्दियों के मौसम में बाढ़ आती है? जी हाँ आती है, सर्दियों के मौसम में ही तो आती है तमिलनाडु में बाढ़, है ना। और दूसरा ऑप्शन देखते हैं, floods can initiate cascaded effect. क्या बाढ़ जो होती है वो कैस्केडेड प्रभाव को शुरू करती है? जी हाँ, ये भी हमारा सही है, प्रभाव को शुरू करती है। बाकी इससे जो डिजास्टर मैनेजमेंट का ये टॉपिक है, ये डिजास्टर मैनेजमेंट का क्वेश्चन है, तो डिजास्टर मैनेजमेंट का पूरा टॉपिक मैंने विद बहुत अच्छे से विद थ्योरी विद एमसीक्यू मैंने करा दिया है। तो आशा करता हूँ आप उन वीडियो को देखिए जिससे कि आपका पूरा कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाए। और इसका तीसरा नंबर ऑप्शन देखते हैं, तीसरा कथन जो है वो क्या कह रहा है, तो पहले और दूसरे तो सही हो गए। तीसरा देखते हैं, human do not have any role in creating और स्प्रेडिंग फ्लड्स। जी नहीं, ह्यूमन का तो बहुत बड़ा रोल प्ले है। जो हम लोग होते हैं, मनुष्य जो लोग होते हैं, उनका बाढ़ में कोई रोल होता है या नहीं होता है, ये हमसे पूछा है। तो इसमें तो ज़रूर होता है, क्योंकि जो ह्यूमन होते हैं वही तो डिफॉरेस्टिंग करते हैं। डिफॉरेस्टिंग करने की वजह से जो जंगल होते हैं, जंगलों की कटाई करने की वजह से ही तो बाढ़ के, बाढ़ आने के चांसेस ज़्यादा बढ़ जाते हैं। देखा है ना आपने, आजकल जंगलों की कटाई बहुत हो रही है, तो डिफॉरेस्टिंग जिसे कहते हैं, जंगलों की कटाई हो रही है, उस वजह से बाढ़ आने के चांसेस ज़्यादा हो जाते हैं। क्योंकि पहले तो पानी आता था तो वहाँ की जो मिट्टी होती थी सोख लेती थी, क्योंकि वहाँ पे पेड़ पौधे लगे होते थे, उनको भी ज़रूरत होती थी तो वो खींच लेते थे पानी को। लेकिन डिफॉरेस्टिंग होने की वजह से ये प्रॉब्लम क्रिएट हो गई है कि बाढ़ आने के चांसेस ज़्यादा बढ़ जा, बढ़ गए हैं। तो human do not have any role, तो ये बात तो गलत है, ह्यूमन का बहुत बड़ा रोल है इसमें, तो ये तो गलत हो गया। और हमसे क्या पूछा है? ट्रू, जो सही है वो हमसे पूछा है। क्या पूछा है? जो सही है वो हमसे पूछा है। तो एक और दो सही होगा, जो कि ऑप्शन नंबर चार में है, तो ये हमारा सही आंसर हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर ग्यारह। ग्यारह क्या कह रहा है? ग्रेट ब्रिटेन की स्थापना के संबंध में दिए गए कथनों पर विचार कीजिए, इनमें से कौन सा कथन सही है? क्या पूछा है? इनमें से कौन सा कथन सही है ये हमसे पूछा है। तो देख लेते हैं कौन सा कथन सही है और कौन सा गलत है। उन्नीसवीं शताब्दी में, शताब्दी से पहले किसी भी ब्रिटिश राष्ट्र राज्य का अस्तित्व ही नहीं था। नहीं जी, ये तो आप भी बहुत अच्छे से जानते हैं कि उन्नीसवीं शताब्दी से पहले भी ब्रिटिश राष्ट्र का राज्य का अस्तित्व था, ब्रिटिश राज्य थे पहले भी, उन्नीसवीं शताब्दी से पहले भी। तो ये तो इन्होंने सरासर गलत बोल दिया है, तो ये तो कोई भी कह देगा कि ये गलत है। दूसरा देख लेते हैं, संघ के अधिनियम ने स्कॉटलैंड और इंग्लैंड को एकजुट किया था। जी हाँ, जो संघ का अधिनियम आया था उसने स्कॉटलैंड देश को और इंग्लैंड को एकजुट बना दिया था, ठीक है, तो ये तो सही हो गया। और तीसरा कथन देख लेते हैं, सत्रह सौ अट्ठानवे में आयरलैंड को एकजुट रखने के वुल्फ टोन के प्रयास विफल रहे थे। जी हाँ, ये भी सच है। जो सत्रह सौ अट्ठानवे में आयरलैंड को एकजुट रखने के लिए वुल्फ टोन के जो प्रयास रहे थे, जो वुल्फ टोन ने जो प्रयास किए थे सत्रह सौ अट्ठानवे में आयरलैंड को एकजुट बनाने के लिए, एकजुट करने के लिए, तो उनके जो प्रयास थे वो सफल नहीं हो पाए थे, तो हम कह सकते हैं वो विफल रहे थे। तो ये भी हमारा ऑप्शन सही है। तो दो और तीन जिसमें है होगा वही हमारा आंसर है। तो पहले में ही ये दो और तीन, तो ये हमारा राइट आंसर हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर बारह। क्वेश्चन नंबर बारह क्या कह रहा है? भारतीय राष्ट्रवादी आंदोलनों में किसानों के असंतोष से संबंधित निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? इसमें भी जो कथन सही है वही हमसे पूछा गया है। क्या कह रहा है? बंकिम चंद्र चट्टोपाध्याय ने 1860 में नील दर्पण लिखा, जिसमें नील की खेती के खेती करने वाले किसानों पर होने वाले अत्याचारों का वर्णन किया गया था। जी, ये नील दर्पण जो लिखा गया था ये बात तो सच है, लिखा गया था और इसमें नील की खेती करने वाले किसानों पर होने वाले अत्याचारों के बारे में वर्णन किया गया था, लेकिन ये बंकिम चंद्र चट्टोपाध्याय जी ने लिखा, ये बिल्कुल गलत है, ये सरासर गलत है, क्योंकि ये बंकिम चंद्र चट्टोपाध्याय ने नहीं लिखा था। ये अठारह सौ अट्ठानवे में, कब कब लिखा गया था? अठारह सौ अट्ठावन में। अठारह सौ अट्ठावन में ये दीनबंधु मित्रा ने लिखा था। किसने लिखा था? दीनबंधु मित्रा जी ने लिखा था। किसमें? अठारह सौ अट्ठावन में, अठारह सौ अट्ठावन उनसठ के करीब इन्होंने लिखा था नील दर्पण, जिसमें बंगाल के, बंगाल में जो नील विद्रोह हुआ था उससे रिलेटेड सारी जानकारी दी गई थी, जो उसमें किसानों पर अत्याचार किए गए थे उसके बारे में वर्णन किया गया था, जो अठारह सौ अट्ठावन उनसठ में दीनबंधु मित्रा जी ने लिखा था। तो ये तो हमारा गलत हो गया क्योंकि इसमें चट्टोपाध्याय और अठारह सौ साठ दिया है, तो ये तो हमारा गलत हो गया। आपको मैं बता दूं जो बंकिम चंद्र चट्टोपाध्याय थे उनकी जो रचना थी वो थी दे, देवी चौधरानी, एक देवी चौधरानी नाम की रचना थी, वो इन्होंने की थी, वो उन्होंने लिखा था। तो ये तो हमारा पहला तो गलत हो गया क्योंकि ये दीनबंधु मित्रा जी ने लिखा था और इसमें बंकिम चंद्र चट्टोपाध्याय जी लिखे हैं, तो ये तो हमारा बिल्कुल गलत हो गया है ना। तो दूसरा देख लेते हैं, माइकल मधुसूदन दत्त ने नील दर्पण नाटक का अंग्रेजी अनुवाद किया था। जी हाँ, दीनबंधु मित्रा जी ने ये नील दर्पण लिख दिया था जिसमें बंगाल के नील विद्रोह का वर्णन था। तो माइकल मधुसूदन दत्त जी आए थे, उन्होंने क्या किया था, इन्होंने तो अपनी दूसरी भाषा में लिखा था, जो दीनबंधु मित्रा थे उन्होंने तो अपनी भाषा में लिखा था, लेकिन जो माइकल मधुसूदन दत्त जी थे उन्होंने नील दर्पण का अंग्रेजी में अनुवाद करके लिख दिया। ठीक है, क्योंकि जो लोग उस भाषा को नहीं समझ पा रहे थे, नहीं पढ़ पा रहे थे, तो कुछ लोग इंग्लिश को जो पढ़ पाते थे तो उन्होंने अंग्रेजी में अनुवाद कर दिया, जिससे कि अंग्रेजी पढ़ने वाले लोग नील दर्पण को अच्छे से पढ़ पाएँ और नील विद्रोह को, बंगाल में जो नील विद्रोह हुआ था उसको समझ पाएँ। तो ये तो हमारा बिल्कुल सही है। तो दो नंबर जो इसमें ऑप्शन होगा भाई हमारा सही होगा, पहले में ही दिया है तो यही हमारा राइट आंसर हो जाएगा, ऑप्शन नंबर ए। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर तेरह क्या कह रहा है, यूरोपीय राज्यों के राजदूतों के उस सम्मेलन का त्वरित परिणाम क्या था जिसकी अध्यक्षता ड्यूक मैटरनिख ने की थी। किसने की थी? ड्यूक मैटर, मैटरनिख ने की थी। तो मैं आपको बता दूं जो 1814-15 का टाइम था, कब का, 1814-15 का जो टाइम था, उस टाइम पे एक संधि हुई थी। उस टाइम पे क्या हुई थी, ए, मतलब जब यूरोपीय राज्यों के राजदूतों का जो सम्मेलन हुआ था तो उससे जिसकी अध्यक्षता ड्यूक मैटरनिख जी कर रहे थे, तो 1814-15 के टाइम की ये बात है। तो उस टाइम पे ए, इसका जो परिणाम निकला था वो वियना की संधि हुई थी। क्या हुई थी? वियना की संधि हुई थी। तो यही हमारा राइट आंसर होगा जो कि टू में दिया है, तो two will be the right answer. आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर चौदह। क्वेश्चन नंबर चौदह क्या कह रहा है, बजट प्राक्कलनों के अनुसार सकल घरेलू आय, सकल घरेलू उत्पाद के प्रतिशत के रूप में शिक्षा पर व्यय उन्नीस सौ इक्यावन बावन के डैश से बढ़कर डैश से बढ़कर 2019-20 में डैश हो गया। तो आपको मैं बता दूं जो जीडीपी होता है, जो सकल घरेलू आय होता है, वो होता क्या है, जो इसकी परिभाषा अगर हम कहें तो ये कह सकते हैं किसी एक देश के अंदर, देश की सीमा के अंदर कोई भी उत्पादन हो रहा है तो वो सारा उत्पादन सकल घरेलू उत्पाद कहलाता है।
कोई भी हमारी पूरे देश की सीमा के अंदर कोई भी उत्पादन हो रहा है, चाहे वो निर्यात होता हो, चाहे दूसरे देशों में जाता हो बन के वो सामान, लेकिन वो सकल घरेलू उत्पाद के अंतर्गत ही आता है। तो हमसे ये पूछा है ये उन्नीस सौ इक्यावन बावन में कितने परसेंट था और उन्नीस बीस में कितना परसेंट हो गया। तो मैं आपको बता दूं जो उन्नीस सौ इक्यावन बावन के टाइम पे ये जो था इसकी परसेंटेज वो बहुत कम थी, पॉइंट सिक्स फोर परसेंट थी। कितनी थी? पॉइंट सिक्स फोर परसेंट थी। और दो हज़ार उन्नीस बीस में क्या हो गई थी? थ्री पॉइंट वन परसेंट हो गई थी, थ्री पॉइंट वन परसेंट हो गई थी। ठीक है, तो आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर पंद्रह। दो हज़ार अठारह में, दो हज़ार अठारह में किस समिति ने वाणिज्य और उद्योग मंत्रालय को विशेष आर्थिक क्षेत्रों पर अपनी रिपोर्ट सौंपी थी? तो ये रिपोर्ट, ये तो उस टाइम की करंट का क्वेश्चन है, तो ये तो डायरेक्ट क्वेश्चन हो, आंसर हो जाएगा, बाबा कल्याणी समिति ने रिपोर्ट सौंपी थी। तो इसका तो ए-, एक नंबर ऑप्शन हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर सोलह। क्वेश्चन नंबर सोलह क्या कह रहा है? भारत की जनगणना की अनुसार अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति देश की जनसंख्या की क्रमशः डैश और डैश थी। हमसे ये पूछा है जो हमारे देश की पूरी जनसंख्या जो थी उसमें से जो अनुसूचित जाति थी कितनी परसेंट थी और अनुसूचित जनजाति जो थी वो कितनी परसेंट थी, अर्थात एससी कितनी परसेंट थी और एसटी कितनी परसेंट थी। तो मैं आपको बता दूं, ये तो डायरेक्ट क्वेश्चन है, आप बता सकते हैं। जो एससी के कैंडिडेट थे, एससी जाति के लोग थे, वो थे सोलह पॉइंट छः परसेंट। कितने थे? सोलह पॉइंट छः परसेंट। और जो एसटी के थे वो तो कम थे, आठ पॉइंट छः परसेंट। तो ये जिसमें ऑप्शन में होगा भाई हमारा राइट आंसर हो जाएगा। तो ये दो नंबर में है तो ये हमारा राइट आंसर हो जाएगा। इसके साथ ही मैं बता दूं 2011 की जो जनगणना थी उसमें जो सर्वाधिक जनसंख्या घनत्व था, अगर प्रदेशों में देखा जाए, राज्यों में देखा जाए तो हमारा बिहार में था, बिहार में सबसे ज़्यादा जनसंख्या घनत्व था। और अगर पूरे ओवरऑल देखा जाए यूटी और स्टेट तो दिल्ली में सबसे ज़्यादा जनसंख्या घनत्व था। और हमारे देश में सबसे ज़्यादा जो जनसंख्या थी वो हमारे उत्तर प्रदेश में ही पाई गई थी। ठीक है, तो आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर सत्रह। कौन सा क्वेश्चन नंबर सत्रह क्या कह रहा है? दिए गए प्रश्न में दो कथन हैं, एक अभिकथन ए है और तर्क आर है। उन्हें ध्यानपूर्वक पढ़िए और उनके आधार पर सबसे उपयुक्त विकल्प का चयन करिए। क्या करना है हमें? सबसे उपयुक्त विकल्प जो है उसका चयन करना है। तो देखते हैं अभिकथन क्या कह रहा है। वर्ष 2013-14 में विनिर्माण क्षेत्र प्राथमिक क्षेत्र के स्थान पर भारत में सबसे बड़े उत्पादक क्षेत्र के रूप में उभरा था। नहीं जी, ऐसा तो नहीं था। प्राथमिक क्षेत्र के स्थान पर भारत में सबसे बड़े विनिर्माण क्षेत्र उभरा था, नहीं, ऐसा नहीं था भाई, प्राथमिक क्षेत्र ही आगे था।
फिर तर्क क्या कह रहा है, कारखानों में सस्ती दरों पर माल के उत्पादन की वजह से माल की उपभोक्ता मांग में वृद्धि हुई। यह कुल उत्पादन और रोजगार के प्राथमिक क्षेत्र से द्वितीयक क्षेत्र में स्थानांतरण के कारणों में से एक है। तो ये सही है, ये सही है। तो जिसमें ए गलत होगा और आर सही होगा वही हमारा ऑप्शन होगा। देख लेते हैं, तो ए असत्य है लेकिन आर सत्य है, तो यही हमारा आंसर हो जाएगा। कौन सा आंसर होगा? एक नंबर, एक number will be the right answer. आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर अठारह। उपभोक्ता संरक्षण विधेयक संसद के सदनों द्वारा किस वर्ष पारित किया गया? हमसे पूछा है ये किस वर्ष पारित किया गया, तो ये उन्नीस सौ छियासी में पारित किया गया था। ये कब पारित किया गया था? उन्नीस सौ छियासी में। उपभोक्ता संरक्षण विधेयक जो है वो एक्चुअली जो पारित किया गया था सदन में वो तो उन्नीस सौ छियासी में, चौबीस दिसंबर उन्नीस सौ छियासी में पारित किया गया था। कब? चौबीस दिसंबर उन्नीस सौ छियासी में पारित किया गया था। कब किया गया था? चौबीस दिसंबर उन्नीस सौ छियासी में। लेकिन इसके बाद लोगों को बहुत कन्फ्यूजन भी रहता है। एक्चुअली इसमें क्या हुआ था, इसके बाद जब ये पारित हो गया उसके बाद इसमें कई बार संशोधन हो चुका है। एक बार तो उन्नीस सौ इक्यानवे में संशोधन हो चुका है, उन्नीस सौ इक्यानवे में संशोधन हो गया है, तिरानवे में भी हो गया है, दो हज़ार में भी हो गया है, और एक तो हाल ही में हुआ है दो हज़ार उन्नीस में भी इसमें संशोधन हो चुका है। तो इसका जो राइट आंसर होगा वो तो ऑप्शन नंबर तीन उन्नीस सौ छियासी ही होगा। तो आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर उन्नीस। क्वेश्चन नंबर उन्नीस, भारत के संविधान का कौन सा अनुच्छेद राष्ट्रपति के विशेष अभिभाषण से संबंधित है? ये भी क्वेश्चन डायरेक्ट है। ये जो अनुच्छेद आता है राष्ट्रपति के विशेष अभिभाषण से संबंधित वो सत्तासी होता है। सत्तासी अनुच्छेद में लिखा है। कौन से अनुच्छेद में लिखा है? सत्तासी। तो इसका जो आंसर होगा दो number, 87 will be the right answer, अनुच्छेद सतासी। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर बीस। क्वेश्चन नंबर बीस, किसी अर्थव्यवस्था के सकल घरेलू उत्पाद में वृद्धि निम्नलिखित में से किसका सूचक है? जैसा कि मैंने बता दिया है सकल घरेलू उत्पाद क्या होता है, जो हमारे देश की सीमा के अंदर जितना भी उत्पादन हो रहा है वही सब सकल घरेलू उत्पाद के अंतर्गत आता है। तो जब ये सकल घरेलू उत्पाद में वृद्धि होगी तो जाहिर सी बात है हमारी आर्थिक वृद्धि होगी, हम आर्थिक रूप से पैसे वाले होंगे, अच्छे होंगे, आर्थिक रूप से वृद्धि होगी हमारी। तो इसका पहला ही आंसर हो जाएगा आर्थिक वृद्धि will be the right answer. आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर इक्कीस। क्वेश्चन नंबर इक्कीस क्या कह रहा है भाई? स्वतंत्रता के बाद, क्या कह रहा है? स्वतंत्रता के बाद भारतीय राज्यों के गठन के संदर्भ में ऑपरेशन पोलो किस राज्य से संबंधित है? तो ये तो बहुत डायरेक्ट क्वेश्चन है, आपको पता होगा जब हैदराबाद एक्चुअली हमारे भारत देश में था, लेकिन उसके बाद भी इस पर कब्जा और लोगों का था, तो ऑपरेशन पोलो चलाया गया था। क्या चलाया गया था? ऑपरेशन पोलो चलाया गया था। उसके बाद हमारा हैदराबाद हमारे देश में शामिल हो गया। हैदराबाद के लिए ऑपरेशन पोलो चलाया गया था। तो आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर बाईस। क्वेश्चन नंबर बाईस क्या कह रहा है अभी? भारत की संविधान सभा के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा कथन गलत है? जो कथन गलत है वही हमसे पूछा है। क्या पूछा है? जो कथन गलत है वही हमसे पूछा है। तो पहला ऑप्शन क्या कह रहा है? तेरह दिसंबर 1946 को जवाहरलाल नेहरू ने सभा में उद्देश्य प्रस्ताव पारित पेश किया था। जी बिल्कुल सही है। ये जो दूसरी मीटिंग हुई थी, दूसरी नहीं एक्चुअली तीसरी मीटिंग जो हुई थी, जो संविधान सभा थी, उसकी पहली जो मीटिंग हुई थी वो 9 दिसंबर 1946 को हुई थी। जैसा कि मैंने आपको पिछली प्रीवियस वीडियो में बताया है कि इसका संविधान सभा के बारे में सब कुछ बताया है, इसके अध्यक्ष कौन थे, प्रारूप समिति के अध्यक्ष कौन थे और मसौदा समिति के अध्यक्ष कौन थे, सब कुछ बताया है। इसकी पहली मीटिंग कब हुई थी। तो जैसा कि आपको पता होगा जो कैबिनेट मिशन 1946 में हमारे देश में आया था, तब उसने जो है संविधान सभा का गठन किया था और संविधान सभा की जो पहली बैठक हुई थी वो 9 दिसंबर को हुई थी, जिसमें सच्चिदानंद जी अध्यक्ष बने थे। फिर उसके बाद 11 दिसंबर को जो मीटिंग हुई थी, 11 दिसंबर 1946 को, उसमें डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद जी उसके परमानेंट अध्यक्ष बन गए। जो सच्चिदानंद जी थे पहली मीटिंग में जो बने थे वो अस्थायी अध्यक्ष थे और स्थायी अध्यक्ष डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद जी बन गए थे। ठीक है, तो आगे बढ़ते हैं। फिर और को दूसरा क्वेश्चन क्या कह रहा है, भारत का संविधान लिखने वाली संविधान सभा में 299 सदस्य थे। ये भी सही है, ये भी सही है और ये भी सही है। उद्देश्य प्रस्ताव जवाहरलाल नेहरू ने 13 दिसंबर को पारित किया था, 299 सदस्य थे और जिसमें प्रारूप समिति के सद अध्यक्ष जो थे वो डॉक्टर भीमराव अंबेडकर थे और संचालन समिति के जो थे वो डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद जी थे। कौन थे? डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद जी थे। और जो संघ समिति थे, संघ समिति के जवाहरलाल नेहरू जी थे। कौन थे? संघ समिति के जो अध्यक्ष थे संविधान सभा की, वो जवाहरलाल नेहरू थे उसके अध्यक्ष। और फिर क्या कह रहा है, 27 जनवरी 1948 को संविधान सभा का छठा अधिवेशन हुआ था। ये भी सही है। मैं आपको बता दूं, ये जो संविधान सभा से रिलेटेड जितने भी क्वेश्चन बन सकते हैं प्रीवियस वीडियोस में मैं बहुत अच्छे से समझा चुका हूँ, इसको बहुत अच्छे से बता चुका हूँ। तो आप पिछली वीडियो देखिए और अपने जो आपका एग्जाम आने वाला है उससे रिलेटेड और कोई क्वेश्चन आप आएगा तो आप आसानी से कर पाएंगे, ऐसा मुझे उम्मीद है। तो बाकी हमसे चौथा क्या कह रहा है, 24 जनवरी 1947 को संविधान सभा ने राष्ट्रीय ध्वज को अंगीकार किया था। जी नहीं, ये तो 24 जनवरी को नहीं किया था, ये किया था 22, कब किया था? 22 जुलाई को किया था। 22 जुलाई 1947 कब किया था? 22 जुलाई 1947 को अंगीकृत किया था, अपनाया था राष्ट्रीय ध्वज को। तो हमसे गलत ही पूछा है, क्या पूछा है? गलत। तो ये हमारा आंसर हो जाएगा, four will be the right answer. आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर तेईस। क्वेश्चन नंबर कौन सा? तेईस।
क्या कह रहा है अभी? 30 अक्टूबर 1947 को जिनेवा के पैलेस द नेशंस में कितने देशों ने गैट पर हस्ताक्षर किए थे? तो ये डायरेक्ट क्वेश्चन है, इसमें तेईस तेईस देशों ने हस्ताक्षर किए थे। कितने देशों ने किए थे? तेईस देशों ने हस्ताक्षर किए थे, जो 30 अक्टूबर उन्नीस सौ सैंतालीस को जिनेवा के पैलेस द नेशंस में गैट का हस्ताक्षर हुए थे, उसमें तेईस देशों ने हस्ताक्षर किए थे। कितने देशों ने किए थे? तेईस देशों ने। तो तेईस will be the right answer. आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, जो कि आज का सेकंड लास्ट क्वेश्चन होने वाला है। तो क्या कह रहा है, निम्नलिखित में से कौन से कथन सही हैं? देख लेते हैं। ओलंपे डी गॉर्जेस फ्रांसीसी क्रांति की, की एक प्रमुख महिला राजनीतिज्ञ थी। जी, ये फ्रांसीसी क्रांति की एक प्रमुख रा, महिला राजनीतिज्ञ थी। फिर दूसरा क्या कह रहा है, 1790 में उन्होंने महिलाओं और नागरिकों के अधिकारों का घोषणा पत्र तैयार किया था। जी नहीं, इन्होंने 1790 में नहीं किया था, एक्चुअली ये सत्रह सौ इक्यानवे में लगभग किया था। सत्रह सौ इक्यानवे बानवे के करीब इन्होंने ये घोषणा पत्र तैयार किया था, ठीक है, जिसमें इस घोषणा पत्र में लगभग सत्रह अनुच्छेद थे। कितने अनुच्छेद थे? सत्रह अनुच्छेद थे। और इस घोषणा पत्र में जो कमियां थीं उनको उजा, उजागर किया गया था और जो लैंगिक समानता थी उसको बढ़ावा दिया गया था। तो जो ये जो घोषणा पत्र तैयार किया था इसमें सत्तर अनुच्छेद थे और इसमें जो उसकी कमियां थीं उसको उजागर किया गया था और प्लस में जो लैंगिक समानता थी उसको बढ़ावा दिया गया था। तो ये तो गलत हो जाएगा भाई, सत्रह सौ नब्बे नहीं था, ये सत्रह सौ इक्यानवे था, ठीक है। तो दूसरा नंबर गलत हो जाएगा। तीसरा देख लेते हैं, उन्हें राष्ट्रीय सम्मेलन द्वारा मृत्युदंड दिया गया था। जी हाँ, उन्हें मृत्युदंड भी दे दिया गया था बाद में। तो एक और तीन जिसमें होगा वही हमारा राइट आंसर होगा, जो चार में दिया है, एक और तीन will be the right answer. आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन और आज का आखिरी क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सी एक मानव जनित आपदा है? तो मैं आपको बता दूं, ये ये फिर से डिजास्टर मैनेजमेंट का क्वेश्चन है। तो डिजास्टर मैनेजमेंट का पूरा टॉपिक डिटेल में मैं अपनी चैनल पे करा चुका हूं, जिसकी तीन वीडियो हैं। अगर आप तीन वीडियो देखेंगे तो मुझे उम्मीद है आपके जो सात और आठ जुलाई को एग्जाम होने वाला है उसमें अगर कोई भी क्वेश्चन आएगा तो आप आसानी से कर पाएंगे। तो मैं आपको बता दूं, उसमें मैंने बताया है जो मानव जनित आपदाएं होती हैं, जो प्राकृतिक आपदाएं होती हैं, जो वायुमंडलीय आपदाएं होती हैं, जो जलीय आपदाएं होती हैं, सारी मैं डिटेल से बता चुका हूं। तो मैं बता दूं, हिम झंझावात ये तो नेचुरल है, सूखा ये भी, बमंडल ये वायुमंडलीय है। तो जो मानव जनित है वो तो भगदड़ ही होगी, जो भगदड़ होती है बहुत ज़्यादा भीड़ भाड़ हो जाती है, फिर वहाँ पे कुछ हो जाता है तो भगदड़ होती है, तो वो होती है मानव जनित। वो तो मानवों के द्वारा उत्पन्न की गई होती है तो उसे मानव जनित कहते हैं भगदड़ को। तो आशा करता हूँ आपको हमारी वीडियो पसंद आई होगी, एक्सप्लेनेशन भी पसंद आया होगा। तो अगर आपको पसंद आई वीडियो तो लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। Thank you.